हेलो एवरीवन, मैं mithunsingh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बीपीएससी से एक बहुत बड़ी न्यूज़ सामने आ रही है। एक्चुअली एक और न्यूज़ सामने आ चुकी है। पहले मैं उसे आपको जो है बिल्कुल इत्मीनान से बताना चाहता हूं। अगर आपका बीएड है और आप वन टू फाइव के लिए पीआरटी का एग्ज़ाम आपने दिया है और अपने आप को एलिजिबल समझ रहे हो तो भैया आपकी गलतफहमी हो चुकी है दूर। और साफ-साफ शब्दों में कहा गया है कि बीएड वाले वन टू फाइव के लिए टीचर नहीं बन सकते हैं। ये तो पहली बात हो गई। दूसरी बात, आप यहाँ से देखो, एक नोटिफिकेशन आपको दिख रहा है और यहाँ पे बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद जी का जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुका है। क्या बातें सामने आई है वो आपके साथ में रख देता हूँ। ये पीडीएफ देखो, इस पीडीएफ को ओपन करते हैं हम लोग और यहाँ से देखो, ये पीडीएफ मैं पहले पहले जो है पढ़ लूँ, उससे पहले आपको बता दूँ, एस्टेट जिन्होंने एस्टेट का फॉर्म भरा है, आपका सब्जेक्ट कौन सा है। अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए और उसके सॉल्यूशन चाहिए तो पी वाई क्यू लिख दीजिएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। साथ में उस सब्जेक्ट का नाम आप जरूर लिखिए। किन्हीं का हिंदी है तो हिंदी लिखेंगे, इंग्लिश है तो हिंदी, क्या बोल रहा हूँ मैं, इंग्लिश है तो इंग्लिश लिखेंगे, मैथ्स है तो मैथ्स लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए जो नोटिफिकेशन आई है वो मैं बता दूं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के संबंध में बातें आई है। कौन-कौन से क्लास की बात करें तो नाइन से टेन और इलेवन से ट्वेल्थ, यानी कि जो आपने माध्यमिक और उच्च माध्यमिक की परीक्षा दी थी उन सभी लोगों को, आई रिपीट एवरी वन, सारे लोगों का जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा चार दिसंबर से लेकर बारह दिसंबर के बीच। कहाँ होगा? राज्य के बाहर के अभ्यर्थियों का दस्तावेज सत्यापन पटना मुख्यालय में कराया जाएगा, ये बात इन्होंने कर दिया है। अभ्यर्थी अपना दस्तावेज सत्यापन निर्धारित अवधि के अंदर अपने जिले मुख्यालय में करना सुनिश्चित करेंगे। अगर आपका, जैसे सपोज कर लेते हैं आप जमुई से हो, लखीसराय से हो, मधेपुरा से हो, शेखपुरा से हो, तो आपको उसी जगह पे जाकर अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होगा। अगर राज्य के बाहर से आप आए हो तो डेफिनेटली आपको कहाँ जाना होगा, पटना मुख्यालय जाकर अपना जो डॉक्यूमेंट है उसे वेरीफाई कराना होगा। तो ये थी बीपीएससी की इन्फॉर्मेशन। आगे और भी कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो डेफिनेटली आपको बताई जाएगी। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। Thank you so much.